अच्छा कुछ बच्चों का कहना है सर आप सारे इससके किरा रहे हो बुक के भी किरा औगे गया तोल रिक़ोडिट में बुक के कुष्टों सबेलिंबल है पूरे ने इसके किरा रहे हूं तो आप जो बच्चे अभी एंडॉल मेरे पास पढ़ रहे हैं उनका तो फाइदा ही फाइदा है बुक के भी कोश्चन सारे वीडियो मिल रहे हैं और पास ये कोश्चन का भी वीडियो मिल रहे हैं मुटा को अबशन काई आपकोस उंदूरता हुए उस प्रेक्टिष के लिए कोश्चन संथ को सायु सर चलिए एक इक कीटि inconsistent मतलब अच्छा काम नहीं कर रही लागू सर्फ हा काफी सारें नुक्सान है Revaluation of Assets Following बोलता है भहिया Land को अब इतना कर देंगे परनीचर को देखो अब एक बाद सुना Revaluation of Assets का मतलब है अब ये इतने का है बोलता है कि भहिया Land एक 80 का हो जागा तो चेक करो भहिया Land कितने का था? आपका कितने का था? यहाँ फायदा हो गया इसके बाद परनीचर कहता है 72 का कर दो परनीचर 72 का कर दो कितने का था? 80 का यहाँ नुकसान हो गया Plant and Machinery 2 लाग का कर दो Plant and Machinery कितना था? 4 यहाँ भी भहिया नुकसान हो गया Stock को 2 लाग का कर दो तो Stock कितने का था? भहिया यहाँ भी नुकसान हो गया और बाकी ऐसे जो था वही है उसमें कोई बदलाव नहीं है दब फॉलाविंग स्कीम रीकंस्रक्शन अप्रूब्ड बाइदा कोट कोट ने अप्रूब्ड कर दिया कहता है कि एकुटी शेर कंवर्ट इंटू तो रुपए बोलो बहिया जितने काभ एकुटी है ने इसको दो का बना के खतम करो तो बहिया यहाँ पे अगर मैं एकुटी नंबर पूछू तो 20 लाक के और 10 रुपए वाले थे तो इसका मतलब 2 लाक एकुटी शेर थे अब 2 लाक एकुटी शेर को 2 रुपए में कर दो तो अब कितने हो जाएंगे 4 लाक तो यहाँ फायदा कितना फायदा है हां चार लाक हां कितना फायदा हो जाएगा 16 लाक रुपए था ठीक है चलिए तो हम एंट्री करते जाते हैं न साथ के सांथ तो पहले हम लिख देते हैं old इकुटी अकाउंट डेबिट टू नियू इकुटी चार लाक और टू सोला लाक क्लियर है जी अगले पॉइंट पर आते हैं कहता है यह 10 परसंट प्रफरेंश यह पहले कितना था सौ रुपए का यानि पहले हमारे पास पांच लाक को डिवाइड अगर सौ से करें तो पांच हजार के शियर थे अब बोलता भी यह इन पांच हजार को जो पहले सौ रुपए का यह इंजोई कर रहे थे ना पहले तो ख़तम करो 10 परसंट पर फ्रेंश यह कापिटल ख़तम पहुच ला आ जो भाई तुम्हें परसंटेज बढ़ाए तुम्हारा कितने परसंट कर दिया अब बोला कि इसको कितने का कर दो सर 40 का तो 5000 इंटू में 40 तो इसको कितने मिलेंगे अब और फाइदा कितने समझ में आ रहे है कि कि दश्वेंचर होल्डर होल्डर भाइश सब ध्यान देना घूल्डर में इंट्रस्ट को भी ध्यान देना है के नियर वोड़को का मतलब छोड़ रहा है क्लें बाई 74 अजाद डिपेंचर ओल्डर कोड़र उसने बोला बहिए चोहत्तर अजार रुपिे मुझे मत दी हो। मैंने कोई बातनी चोहत्तर नहीं देना अब चोहत्तर नहीं देना तो इसमें क्या-क्या है कोस्टन में तो मान लेते हैं हम कि वह अपना इंट्रस्ट और कुछ पारट डिवेंचर के चोड़ रहा होगा तो यानि पहले तो मेरा इंट्रस्ट खतम हो जाएगा इंट्रस्ट खतम हो जाएगा मतलब जो व्याद दे रखाय कोर्शन में वह खतम हो जाएगा इंट्रस्ट अकाउंट डेबिट कितने 2400 और डिबेंचर भी कुछ खतम होगे इंट्रस्ट बाकी बच गए पचास हजार के डिबेंचर ध्यान दीजिये जादा आपको इधर नहीं जाना उसने बोला बस 74,000 को वेव अप करेगा वो अपना तो 74 में से क्या-क्या इंट्रस्ट का पैसा वो छोड़ने को तयार होगे और कुछ सम पार्ट तो भाई अगर 74 में से 24 इंट्रस्ट का पैसा है तो डिबेंचर का पैसा कितना छोड़ रहोगा 50,000 अब हमारा फायदा समझ में आया यानि सर नए वाले बैलेंच शीट में अभी मैं लिख देता हूँ नए वाले बैलेंच शीट में कौन बच्चा बताएगा डिबेंचर होगा या नहीं होगा होगा तो कितने का होगा पहले बताओ नए वाले बैले शीट में डिवेंचर होगा या नहीं होगा बताइए होगा नए वाले बैले शीट में क्योंकि सारा डिवेंचर थोड़ी खतम हुआ अब कितना होगा डिवेंचर बताओ तो सर नए वाले बैले शीट में डिवेंचर होगा क्योंकि हमने सिर्फ debenture को जो cancel किया है वो तो किया है पचास हजार का तो नए वाले balance sheet में debenture हो जाएगा डेड़ लाग का कितने का डेड़ लाग का सही जवाब डेड़ लाग का तो बस बात तो समझी आगे इसका मतलब आपको ठीक है अगला point the redeemable the debenture holder forego यह तो हो गया the revaluation of assets adapted कहता है जो revaluation था ना बोल रहे है इसको मान लो और ऐसे ही चलो तो भाईया कुछ फाइदे थे कुछ नुकसान थे एक में फाइदा था बाकिसम में नुकसान लेंड एंड बिल्डिंग में बस फाइदा हो गया तो land and building to reconstruction सर कितना फाइदा हुआ land and building डेड का था और यहां बोल रहा है एक असी तो फाइदा 30 का सही लिख रहा हुआ हुआ मैं 30 अब बाकि में नुकसान तो reconstruction debit बाकि में नुकसान reconstruction account debit टू क्या क्या सर टू furniture सर टू पी एंडल सर टू stock सर टू plant in machinery और कुछ भी रह गया क्या बताए और कुछ भी है सर फरनीचर कितने का कम भाईया अब कह रहे हो 72 पहले था 80 तो आठ plant and machinery कितने का कम सर इपी एंडल 14 लाक 35 अजा सर इस्टॉक कितने का कम अब पहले 3 लाक का अब 2 लाक का सर प्लांट and machinery कितने का कम पहले 2 लाक का अब प्लांट and machinery अब 2 का पहले 4 का तो टोटल नुकसान देखा जाए तो 14 दो 16 और 17 17 अठारा लाक 80 अठारा लाक 15 अजार कैसे जोड़ रहा यह 80 अठार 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 अच्छा यह आठ है मैंने अश्टी मान दिया न तो यह आजाएगा 3, 14, 3, 17, 35 और आठ 35 और आठ कितने होते हैं बोलो 33, 44 ठीक है आगे चलते हैं कहता है आप प्रोविजन 10% मेड अगेंस डेटर भाई है यह भी नुपसान तो मैं इसी एंट्री में इसको कर सकता हूँ इनकॉर्परेट प्रोविजन यानि 2 प्रोविजन डेटर पे तो भाई साब डेटर कम कितने का डेटर कम आप डेटर था हमारा 90 का डेटर कितने का 90 पे कितना कम 10% यानि 9000 इसमें भी बढ़ेगा कहता है गुडविल एंड लॉसे रिटर्न अफ कम्प्लीटली ओके भाई साब गुडविल भी रिटर्न अफ करना ये भी आएगा 2 गुडविल कितना है तो अब वो करेगा तो फिरी में तो काम करेगा नि उसके बदले पैसे लेगा जैसे Desolution में याद होगा जब Desolution होता था तो हम Payment करते थे जो Dissolve कर रहे हैं ऐसे Reconstruction जो करता है उसको Payment करते हैं उसे Reconstruction कहते हैं तो Reconstruction में जब Paid करेंगे हम तो पूरा का पूरा ही नुकसान है भाई तो हम यहाँ पर entry पता क्या करेंगे reconstruction account debit two bank payment done two bank payment done कितने 15,000 लोजिक खतम इन सब को जोड़ दो गलत टोटल था 19,00,00 19,27 कहता है पास general entry हाँ कर दिया general entry अब एक पार्ट general entry कर रह जाता है तो उन सा capital reserve वाल वो चेक करते हैं फाइदा 16,00,00 पहले फाइदा जोड़ लेता हूँ 3,00,19,00 फाइदा 74,000, फाइदा 30,000 है ना और कहीं फाइदा है नहीं नुकसान 19,27,000 नुकसान 15,000 तो टोटल 62,000 बने तो यहाँ पर आजाएगा reconstruction 2, capital reserve यह भाई final answer आज़ेज़ चेक तब लिए सर्व गीवन है balance sheet में interest येस ये गीवन है ओहो ये भाई साब कहाँ जाएगा share issue expense under writer commission preliminary expense share issue expense भी write off होगा मैंने note लिखवाय था ना बिना बताए कितने गए तो भाईया 25 और बढ़ा दो यहाँ 52 हो जाएगा बस अब भाईया फाइदे में 25 और कम कर दो कितने होंगे 62 में से 25 कम 37 ठीक है इसको बोले ना बोले करना है share issue expense is also preliminary कर दिया ना बावन जोड के मैंने बावन कर दिया पहले तो बुक में तो यह भी होगा ना पंद रहाजार और भी कुछ होगा उपर नीचे तो टोटल देख लो नीटो सर डिबेंचर रिपीड कर दो डिबेंचर रिपीड कर देते हैं सर डिबेंचर कहता है यह डिबेंचर ओल्डर है और यह कहता है मैं पैसे नहीं लूँगा मैं पैसे नहीं लूँगा मैंने बोला भाई तेरे पहले पैसे तो बता कितने हैं बोला 24,000 ब्याज के हैं और 2,000,000 रुपे डिवेंचर के हैं इसने बोला मैं पैसे नहीं लुँँआ कितने नहीं लेगा इसने बोला बस 84,000 नहीं लुँआ मैंने लुँआ ठीक है भाई 84,000 में तेरे 24,000 ये कट गे ब्याज के और बचे 50, 50,000 यहां से कट गए यानि तेरे डिवेंचर अब रहे गए टेट राखता हमारा फाइदा जो है एक तो इंटरस्ट खतम हुआ डेबिड कर दिया डिवेंचर भी कट गए 50 के डेबिड और टोटल फाइदा चोहतर अजार से देखिये फिर अगले कोशन पर चले डेटर वाला पार्ट कहता प्रोविजन प्रोविजन में तो डेटर कमी होना होता है न तो डेटर रेड्यूस कर दिया कोशन नमबर था यह ठीक है बाकी इन सभी के आंसर्स ना टैनियर के अंदर प्रिंट होल चुके हैं जो बच्चे नए हैं सैम टू वाले उनको अभी मिल जाएगा और जिन बच्चों ने पुराने वाले टैनियर जोकी सैम फोर वाले वच्चे हों के उन्होंने अगर खरीद लिया है तो उनको यह अभी लिबल होगा तो आंसर का फॉर्मेटिंग क्या होना अच्छिए वो अभी में में कॉंसेप्ट देखना है सर कॉंसेप्ट अगर आपको आगे तो बात ही खतम और मैं नहीं समस्ता मैं बताओ ना तो यह चेप्टर आपका एक्जाम में एक फेवरिट चेप्टर बनने वाला कि यह पेपर में दस पंदा नमबर का ऐसा कोशन आए फटा फटा फट होगा क्या लेंग्वेज और लेंग्वेज के आपको कम से कम दस से बारा कोशन प्रेक्टिस करोगे तभी आए